Refreshing and delicious summer special strawberry falooda, ये एकदम बेहतरीन रेसिपी है। तो चलिए अब इस रेसिपी को बनाते हैं। तो falooda के लिए हम सबसे पहले उसकी सेव बनाते हैं। तो उसके लिए आधा कप जितना कॉर्नफ्लावर लेना है एक बाउल में, फिर एक कप के ऊपर सवा कप जितना उसमें हमें पानी डालना है। तो यहाँ पे मैंने सवा कप जितना पानी डाल दिया और अब चम्मच की सहायता से कॉर्नफ्लावर और पानी को पहले अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और फिर हम इस मिश्रण को गैस के ऊपर कुक करने के लिए रखेंगे। तो उसके पहले हमें कॉर्नफ्लावर और पानी को अच्छे से मिक्स कर लेना है और फिर हम एक पैन में इस मिश्रण को पकाने के लिए रखते हैं। हमें इस मिश्रण को मीडियम गैस की फ्लेम के ऊपर लगातार स्पैचुला घुमाते हुए पकाना है। ये मिश्रण थोड़ी देर में इकट्ठा हो जाएगा और गाढ़ा हो जाएगा। तब तक हमें लगातार चलाते हुए इस मिश्रण को पकाते रहना है। करीबन दो से तीन मिनट के बाद ये देखिए मिश्रण इकट्ठा होना शुरू हो चुका है। हमें ऐसे ही इसको चलाते हुए पकाना है। गैस की फ्लेम याद रखें मीडियम रखना है, हाई बिल्कुल नहीं करना है। तो यहाँ पे मैं ये मिश्रण को पका रहे पका रहा हूँ और याद रखें इसका जो मिश्रण है वो वैसलीन जेली जैसी कंसिस्टेंसी वाला हो जाएगा। तो अब ये मिश्रण कुक होके तैयार है। ये आपको कैसे पता चलेगा? ये मिश्रण है वो पैन रिलीज़ कर देगा। तो ये इसकी निशानी है कि हमारा मिश्रण पक चुका है। अब गैस की फ्लेम को हम बंद कर देते हैं, इससे ज़्यादा हम इसे कुक नहीं करेंगे। तो यहाँ पे मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया और अब थोड़ी देर इसको ठंडा होने देते हैं, बाद में इसके आगे की प्रोसेस करेंगे। इसके लिए सेव बनाने के लिए हम और प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो एक बाउल में हमें पानी में आइस क्यूब डालते हुए तैयार करना है, क्योंकि हम जो सेव बनाएंगे वो ठंडे पानी में बनानी होती है। तो उसके लिए हमें पहले से प्रिपरेशन कर लेते हैं। फिर हम सेव बनाने की मशीन भी देख लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे मेरे पास इस तरह की सेव बनाने की मशीन है, जिसमें आप नीचे देख सकते हो कि एक चकली है जो सेव बनाने में काम आती है। इसमें हम इस मिश्रण को भर देंगे और ये मिश्रण जब ठंडा हो जाए बाद में हम उसकी सेव बनाएंगे, यानी कि रूम टेम्परेचर पर आ जाए बाद में। मिश्रण अब रूम टेम्परेचर पर आ चुका है। सेव का मशीन है वो मैंने बंद कर दिया है। तो अब ये देखिए इसको हम चलाते हुए सेव
इस तरह से गोल गोल घुमाते जाएंगे और सेव हम नीचे हमने जो ठंडा पानी तैयार किया है उसमें डालते जाएंगे। तो इस तरह से हम पहले सेव बना लेते हैं।
तो ये देखिए मैंने सेव बना लिए। अब हम डायरेक्ट ही उसको नहीं बाहर निकालेंगे, थोड़ी देर रखेंगे ताकि ये सेट हो जाए। तो थोड़ी देर ऐसे ही पानी में रखते हैं, फिर आगे की प्रोसेस करेंगे। तो यहाँ पे हमारी जो सेव है वो अब तैयार हो चुकी है। मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए पानी में से मैं निकाल रहा हूँ और आप देख सकते हो एकदम परफेक्ट बाहर जैसे मिलने वाले ही यहाँ पे हमारी falooda sev तैयार हुई है और ये घर पर बनाना एकदम आसान है, तो आपने देख ही लिया। तो अब इस सेव को हम निकाल लेते हैं। ये देखिए इसको मैं अब निकाल देता हूँ और अब हम फाइनल strawberry falooda की प्रिपरेशन करते हैं। तो falooda बनाने के लिए चलिए अब एक ग्लास लेते हैं, सर्विंग ग्लास। तो सबसे पहले हम इसमें ये देखिए Sabza से बीज डालेंगे। इसको मैंने पानी में थोड़ी देर के लिए भिगो के रख दिया था, तो ये बीज है वो अच्छे से फूल चुके हैं। तो हम इसको ग्लास में डालते हैं करीबन आधा चम्मच। अगर ये आपको ज़्यादा पसंद है तो आप एक चम्मच डाल सकते हो। अब इसमें हमने जो इंस्टेंट falooda sev प्रिपेयर की है वो इसमें डालते हैं। इस तरह से बनाई गई सेव से अगर आप falooda बनाएंगे तो ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा सबको। तो यहाँ पे मैंने सेव डाल दी, फिर एक चम्मच जितना Strawberry crush डालना है। ये मैंने एकदम घर पर ही बनाया है। फिर उसमें हम डालेंगे ठंडा ठंडा मिल्क। याद रखें एकदम Chilled milk होना चाहिए falooda के लिए। तो यहाँ पे मैंने मिल्क डाल दिया और अब एक बार चम्मच की सहायता से सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि क्रश और दूध आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए और स्ट्रॉबेरी का अच्छा सा फ्लेवर आए। तो यहाँ पे मैंने Strawberry crush को अच्छे से मिक्स कर दिया। अब लास्ट में उसके ऊपर हम डालेंगे डिलीशियस Vanilla icecream का स्कूप। ये रेडीमेड आइसक्रीम है और अगर आपको इस तरह का आइसक्रीम घर पर बनाना है तो ये इसकी रेसिपी भी मैंने अपने चैनल पर शेयर की है, ज़रूर देखना। इसके ऊपर हम डालेंगे थोड़ा सा strawberry crush as a garnishing और इसके ऊपर डाल रहे हैं बादाम के इस तरह से टुकड़े। आप काजू, बादाम, पिस्ता कुछ भी डाल सकते हो। मैं यहाँ पे बादाम डाल रहा हूँ। तो तैयार है समर का special refreshing and delicious drink strawberry falooda. और आपने देखा ये घर पर बनाना एकदम आसान है। तो अगर आपको इस समर स्पेशल falooda की रेसिपी पसंद आई हो तो उसे शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Hare Krishna.